छात्रों, ये सूरदास जी के पद हैं। विनय के दो कल मैंने पढ़ा दिए थे। तीसरा है वात्सल्य, यानी कि उनकी बाल छवि का वर्णन। उसके बारे में आपको लिखना है, मैं अर्थ समझा रही हूँ। वही पहले संदर्भ, कठिन शब्दार्थ, प्रसंग, व्याख्या और फिर काव्य का सौंदर्य। व्याख्या समझो। हरि जू की बाल छवि कहो बरन, सकल सुख की सीम, कोट मनोज शोभा हरन। भुज भुजंग सरोज नैनन, बदन विदु जीत लरन। रहे विवरण सलील नव, उपमा अपर दूर डरन। मंजू मेचक मृदुल तनु, अनुहरत भूषण भरन। मनहु सुभग सिंगार शिशु तरु, फर्यो अद्भुत फरन। चलत पद प्रतिबिंब मणि, आँगन घुटरुवन करन। जलज संपुट सुभग छवि भर लेत, उर जनु धरन। पुण्य फल अनुभव सुतई बिलोक कई नंद घरन। सूर प्रभु की उर्वशी किलकनी, ललित लरखरन। अब देखिए, सूरदास जी कहते हैं, हरिजू की बाल छवि कहो वर्ण। प्रभु कृष्ण की बाल सुंदरता का वर्णन हम कहाँ तक करें? वे तो एक सकल सुख की सी, संपूर्ण सुख की सीमा है। कोट मनोज शोभा हरण, उन्होंने तो बाल सुंदरता में करोड़ों कामदेव की शोभा को भी हर लिया है। मनोज माने कामदेव, कोट माने करोड़ों, करोड़ों कामदेव की शोभा को भी हर लिया है, चुरा लिया है। और उनका रूप में देखो किस कैसी उपमा दी है। भुज भुजंग, भुजाओं ने सर्प को, सरोज नैनन नेत्रों ने कमल को, बदन विदु जीत लड़न, मुख ने चंद्रमा को जीत लिया है। इतने इतने सुंदर हैं उनके कि इन उपमाओं को भी उन्होंने जीत लिया है। रहे विवरण सलील नव, उपमा अपर दूर डरन। ये सब अन्य जो उपमाएँ हैं ये दूर जाकर छिप गई हैं। जैसे भुजंग विवरण यानी कि सर्प बिल में चले गए हैं, सरोज सलील यानी कि कमल जल में, विदु विदु माने चंद्रमा, चंद्रमा आकाश में चले गए हैं। इसलिए ये दूसरी उपमाएँ भी डर करके दूर जाकर छिप गई हैं। मंजू मेचक मृदुल तनु, अनुहरत भूषण भरन। उनका जो शरीर है, तनु माने शरीर, मंजू माने सुंदर, मेचक माने सांवला, मृदुल माने कोमल है। अनुहरत भूषण भरन, उसी के अनुसार, रूप के अनुसार ही उन्होंने आभूषण पहन रखे हैं, अर्थात धारण कर रखे हैं। मनऊ सुभग श्रृंगार शिशु तरु, फर्यो अद्भुत फरन। मानो जब ऐसे उन्होंने आभूषण पहन रखे तो ऐसा लग रहा है मानो जैसे कोई श्रृंगार किया हुआ बाल वृक्ष खड़ा हो और उस पर अद्भुत फल लग रहे हों। फल की उपमा किसने दी है? आभूषणों से।
चलत पद प्रतिबिंब मणि आँगन घुटरोन करन। नंद बाबा का जो आँगन है, वो मणियों से जड़ा हुआ है और जब वह घुटनों के पर चल रहे हैं तो उनकी पैरों की परछाई उस पर पड़ रही है। जलज संपुट सुभग छवि भर लेत उर जनु धरन। ऐसा लग रहा है कमल ने भी संपुट माने इकट्ठा होकर के उनको, उनकी सुंदरता को अपने हृदय में धारण कर लिया है। और भर ले तो जनु धरन, ऐसे ही सभी लोगों ने उनकी उनकी सुंदरता को अपने हृदय में धारण कर रहे हैं। पुण्य फल अनुभवती सुतई बिलोक के नंद घरन। नंद बाबा, नंद घरन माने नंद बाबा की पत्नी अपने पुत्र को देखकर, उन्होंने उनकी बाल लीला को देख करके कोई पुण्य के फल का अनुभव कर रही है। ऐसा लग रहा है उन्हें ऐसा मैंने कौन सा पुण्य किया है जो मैंने ऐसा सुंदर बालक प्राप्त किया है। सूर प्रभु की उर्वशी किलकनी ललत लखना। अंत में सूरदास जी कहते हैं, जब प्रभु किलकारी मारते हुए हंस रहे हैं तो उनकी शोभा को सभी देख रहे हैं और अपने हृदय में बसा रहे हैं। इस प्रकार से आपको इसका अर्थ करना है।